नमस्कार दोस्तों, स्मार्ट टीवी से होने वाले फ़ायदे तो सभी लोगों को पता होते हैं, लेकिन आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं स्मार्ट टीवी से होने वाले नुकसान, क्योंकि स्मार्ट टीवी में कुछ ऐसे हिडन फीचर्स होते हैं गाइस जिसके बारे में हमें नहीं पता होता है और हमें स्मार्ट टीवी से नुकसान होते जाता है। फिर जब एकदम एंड वक्त पर आकर हमें पता चलता है कि स्मार्ट टीवी से हमें ये नुकसान हो रहा है, उस समय हम लोग पछताते हैं। तो अगर आप लोग एक स्मार्ट टीवी खरीदने की सोच रहे हो या फिर आपके पास पहले से स्मार्ट टीवी है तो आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखेगा क्योंकि ये वीडियो आपके लिए हंड्रेड परसेंट यूजफुल साबित होगा। मैं हूं Pradeep Prajapat, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वैसे तो स्मार्ट टीवी से होने वाले काफ़ी सारे ऐसे नुकसान हैं जो कि हमें नहीं पता होते हैं, लेकिन हम लोग इस वीडियो में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पर ही फोकस करेंगे जो कि हमें जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। फर्स्ट, मशीन लर्निंग सॉफ्टवेयर। आपके स्मार्ट टीवी में एक मशीन लर्निंग सॉफ्टवेयर होगा। अब काफ़ी सारे लोगों के माइंड में ये डाउट आया होगा कि आखिर मशीन लर्निंग सॉफ्टवेयर क्या है और किस तरह से वर्क करता है। सबसे पहले हम आपका ये कॉन्सेप्ट दूर करते हैं। तो गाइस, एग्जाम्पल के लिए हमारे पास दो स्मार्टफोन्स है, एक, एक स्मार्टफोन और दूसरा। अब इस स्मार्टफोन्स में हम लोग जो भी चीज़ें सर्च कर रहे हैं वो सारी चीज़ें हमें सेकंड वाले स्मार्टफोन्स में दिखेगी। अब जो मशीन लर्निंग सॉफ्टवेयर होता है गाइस, हमारे सभी स्मार्ट डिवाइसेस में होता है। अब हमने यहाँ पे पहले वाले स्मार्टफोन्स में जितनी भी चीज़ें सर्च करी है वो या फिर उससे रिलेटेड ही हमें यहाँ पर स्मार्टफोन सेकंड में वो सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। यहाँ तक कि एडवर्टाइज भी मिलेंगे गाइस देखने को। अब जो हमने बताया मशीन लर्निंग सॉफ्टवेयर ये किस तरह से वर्क करता है, तो गाइस सपोज हमारे पास एक स्मार्ट डिवाइस है। इस स्मार्ट डिवाइस के कुछ रेंज होती है कि उस रेंज के अंदर जो भी स्मार्ट डिवाइस आएगा उसकी सारी चीज़ें ये वाला स्मार्ट डिवाइस स्टोर कर लेगा। अब स्मार्ट डिवाइस कई तरीके के होते हैं, जैसे कि लैपटॉप, स्मार्टफोन, स्मार्ट वॉच या फिर आपका स्मार्ट टीवी, एंड्रॉयड टीवी, ये सब स्मार्ट डिवाइसेस हैं। तो इन सभी में ये सारी मशीन लर्निंग सॉफ्टवेयर इंक्लूड होते हैं गाइस, जिसके बारे में आप लोगों को पता नहीं होता है और आप लोगों को नुकसान होता जाता है। अब इसी तरह से जैसे कि आप लोगों के घर में कई सारे स्मार्टफोन्स अवेलेबल होंगे, आप लोग किसी भी स्मार्टफोन्स में जो भी चीज़ें सर्च करते हो वो सारी चीज़ें वो आपकी जो स्मार्ट टीवी है वो स्टोर करके उस कंपनी के पास भेज देती है जिस कंपनी की आप लोग स्मार्ट टीवी यूज़ कर रहे हो, राइट। ये तो हो गई पहला नुकसान की बात। सेकंड गाइस, आप लोगों को ये भी बात पता होगी कि आपके स्मार्टफोन्स में माइक होता है, उसी तरीके से आपके स्मार्ट टीवी में भी एक माइक होता है। अगर आपके स्मार्ट टीवी में माइक नहीं है गाइस तो आप लोग एक बार चेक कर लीजिए, नहीं तो आपके स्मार्ट टीवी के रिमोट में तो ज़रूर होगा, राइट। अब आपके स्मार्ट टीवी के रिमोट में वो माइक है और हमेशा आपके आसपास रहता है, तो जब भी आपके स्मार्ट टीवी से इंटरनेट कनेक्ट करोगे आप लोग, वो इंटरनेट जब तक आपके स्मार्ट टीवी से कनेक्ट रहेगा तब तक आपके स्मार्ट टीवी का माइक वर्क करेगा, चाहे वो रिमोट का माइक हो या फिर आपके स्मार्ट टीवी के अंदर जो इंक्लूडेड माइक आता है वो हो। अब वो सारी चीज़ें उस माइक के थ्रू आप लोग जो भी घर में बातचीत कर रहे हो, जो भी आप लोग एक्टिविटीज़ कर रहे हो, वो सारी चीज़ें माइक के थ्रू उस कंपनी को पता चल जाती है जिस कंपनी का आप लोग स्मार्ट टीवी यूज़ कर रहे हो। ये तो हो गई सेकेंड। अब बात करते हैं थर्ड एंड सबसे इंपॉर्टेंट फीचर्स की। गाइस, सॉफ्टवेयर अपडेट। जी हाँ, आप लोग अपने स्मार्टफोन्स या फिर लैपटॉप, स्मार्ट वॉच, इन सब में तो सिस्टम अपडेट कर लेते होगे, जो भी मीन्स सॉफ्टवेयर अपडेटिंग का फीचर्स अवेलेबल होता है, लेकिन आपके स्मार्ट टीवी में आप लोग ये फीचर्स यूज़ नहीं कर पाते हो, क्योंकि स्मार्ट टीवी में जो सॉफ्टवेयर कंपनी से आपको मिला है वही आप लोग यूज़ करोगे और ये कभी भी अपडेट नहीं होता। आपको वही सॉफ्टवेयर हमेशा यूज़ करना पड़ता है, जिससे कि आप लोगों को ये नुकसान होता है कि आप कभी भी उसे अपडेट नहीं कर सकते। जो प्रॉब्लम है आपको, वो प्रॉब्लम के साथ ही आपको आपकी स्मार्ट टीवी यूज़ करना पड़ेगी। रही बात इन सभी प्रॉब्लम्स की सॉल्यूशन की, तो गाइस इन सभी की प्रॉब्लम की सॉल्यूशन एक ही है कि आप लोग सिंपल एलईडी टीवी मार्केट से परचेस करिए और फायर स्टिक यूज़ करिए। फायर स्टिक एक ऐसा डिवाइस होता है जिसमें आप लोग अपने टीवी को कनेक्ट करके directly smart TV as a smart TV work कर सकता है। मतलब आप लोग अब किसी भी फायर स्टिक को अपने एलईडी टीवी से कनेक्ट करोगे और स्मार्ट टीवी की तरह उसे आसानी से यूज़ कर सकते हो। और ये जो कंपनी होती है फायर स्टिक वाली, ये हमेशा सॉफ्टवेयर को अपडेट करते रहते हैं, जिससे कि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। और हो सकता है कोई प्रॉब्लम देखने को मिले तो आप लोग फायर स्टिक की कंपनी से कॉन्टैक्ट करिए, वो आपके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर देगी और फिर आपको कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। I hope कि आप लोगों के माइंड के सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे गाइस। अगर फिर भी कोई डाउट्स रह जाए तो प्लीज़ हमसे comment करके इजीली क्लियर कर लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे डाउट्स है गाइस कि आपको इस वीडियो में काफ़ी सारे डाउट्स आए ही होंगे, जो कि आप लोग कमेंट्स के थ्रू, कॉलिंग के थ्रू, व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम के थ्रू क्लियर कर सकते हो, राइट। तो मिलते हैं गाइस किसी और नई वीडियो में किसी और नई ट्रिक के साथ। हम आपके सामने फिर से अवेलेबल होंगे। जब तक के लिए जय हिंद, thank you for watching.